हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हो? आई होप कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे हिंदी का प्रैक्टिस सेट। पूरे पचास क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करेंगे और ये प्रैक्टिस सेट का चौदहवां वीडियो है। अगर आप लोग पिछली प्रैक्टिस सेट की वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं, काफ़ी सारी प्रैक्टिस सेट की वीडियोस वहाँ पे पड़ी हैं। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को UP B.Ed entrance exam का प्रीवियस ईयर पेपर्स देखना है तो भी आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। वहाँ पे मैं 2016 से लेकर 2020 तक का पेपर्स डाल दिया हूँ, पाँचों साल के पेपर्स डाल दिया हूँ, वहाँ पे जाके आप लोग देख सकते हैं। अगर आप लोगों को इन सभी पेपर्स की पीडीएफ चाहिए तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे टेलीग्राम चैनल की लिंक है, आप लोग वहाँ से ज्वाइन होकर सारे पेपर्स की एक साथ पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके मन में कुछ डाउट है बीएड से रिलेटेड तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, अगर आप लोगों को 2021 में बीएड करना है तो आप लोग इस चैनल से जुड़ जाइए। इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑन रखें ताकि जो भी यूपी बीएड की तरफ से अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो यहाँ पे देख सकते हैं खंड बा हिंदी, ठीक है, हिंदी भाषा है। अगर आपको लैंग्वेज में हिंदी लेना है तो हिंदी का आएगा, यानी कि उसमें पेपर में दोनों रहते हैं, जो आप लोग सेलेक्ट करेंगे उसी को आपको करना होगा, ठीक है, हिंदी इंग्लिश। फर्स्ट पेपर में आपके जीके का पेपर होता है और हिंदी का पेपर होता है, यानी कि लैंग्वेज का पेपर होता है जो आप लोग लेंगे। और सेकेंड पेपर में आपका रीजनिंग का होता है और एक आपका सब्जेक्ट एबिलिटी रहेगा, ठीक है, यानी कि जो आपका ग्रेजुएशन में रहेगा। तो चलिए फटाफट हिंदी के प्रश्नों को हम लोग सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, सूरदास की कौन सी रचना उनकी प्रसिद्ध का मूल आधार है? कौन सी रचना उनकी प्रसिद्धि का मूल अधिकार है? यहाँ पे देख सकते हैं रचनाओं का नाम साहित्य लहरी, सूरसागर गीता, सूर रामायण। जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना राइट आंसर शेयर कर सकते हैं। तो उनकी जो वो रचना है वो है सूरसागर, उनकी प्रसिद्ध का मूल अधिकार है सूरसागर। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, क्वेश्चन ये है, आदिकाल में पहेलियां लिखने वाले कवि थे जगनिक, खुसरो, सरहपा, गोरखनाथ। कौन थे पहेलियां लिखने वाले कवि आदिकाल में? तो वो कवि थे आपके खुसरो। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है, खुसरो ही आदिकाल में पहेली लिखने वाले कवि थे। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, पंक्तियां वाला है। दुल्हन गावहु मंगलाचार, हम घर आए राजा राम भरतार, ये किसकी पंक्तियां हैं? ठीक है ना, ये जो पंक्ति लिखी हुई है ये किसकी है आपको बताना है, तुलसीदास की या कबीरदास की या सूरदास की या रायदास की। फटाफट कमेंट बॉक्स में अपना राइट आंसर टाइप करके बताएं। तो ये जो पंक्ति है फ्रेंड्स ये है कबीर दास की, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये रहा अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, उसी तरह का है, यानी कि एक पंक्ति लिखी है और बताना है आपको किसकी है। पंक्ति को हम पढ़ते हैं, पंक्ति है, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। प्रस्तुत पंक्तियों में रचयिता कौन है, किसकी है ये पंक्ति आपको बताना है।
तो फ्रेंड्स इसके जो रचयिता हैं इस पंक्ति के वो है Subhadra Kumari Chauhan ji. Option B correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। क्वेश्चन ये है, घनानंद को किस युग का कवि माना जाता है? जो घनानंद हैं उनको किस युग का कवि माना जाता है आपको बताना है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं जो घनानंद हैं इनको रीतिकाल युग का कवि माना जाता है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, अल्प प्राण ध्वनियों का समूह कौन सा है? जो अल्प प्राण ध्वनि होती है इस इसमें से आपको बताना है कौन सा समूह है जो अल्प प्राण ध्वनियों में आता है। तो वो आपका समूह है चा जा इया, ठीक है। ऑप्शन बी वाला समूह मैच कर रहा है अल्प प्राण ध्वनियों का, ठीक है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, क्वेश्चन ये है, संज्ञा का प्रकार नहीं है, कौन सा इसमें संज्ञा का प्रचार नहीं है? तो देखिए संज्ञा का प्रचार आपका देशवाचक नहीं है, ठीक है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। बाकी आपके भाववाचक, जातिवाचक, व्यक्तिवाचक ये सभी संज्ञा के प्रकार हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, क्वेश्चन ये है, पुस्तक से कौन सा विशेषण बनेगा? पुस्तक से कौन सा विशेषण बनेगा आपको बताना है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं जो पुस्तक से विशेषण बनेगा वो आपका बनेगा पुस्तकी, ठीक है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, यह नई साड़ी है, वाक्य में नई शब्द है, सर्वनाम, क्रिया, क्रिया विशेषण, विशेषण। फटाफट आप लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं कमेंट बॉक्स में। तो नई शब्द में जो है विशेषण है, ठीक है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन को राइट आंसर। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं डेली आप लोग प्रैक्टिस सेट जरूर किया करें। मैं हर एक सब्जेक्ट का पचास क्वेश्चंस डेली प्रैक्टिस करवाता हूं, तो ऐसे ही एग्जाम तक आप लोग डेली प्रैक्टिस करते रहेंगे तो ये क्वेश्चंस जो हैं आपके माइंड में फीड हो जाएंगे धीरे धीरे। और ऐसा नहीं कि इसमें से क्वेश्चन नहीं आएंगे, आएंगे हंड्रेड परसेंट, इसी में से सब आते हैं, इधर उधर से पूछ लिए जाते हैं। तो अच्छे से स्टडी आप लोग अपनी स्टार्ट कर दीजिए, अभी भी बहुत समय है। अच्छा कॉलेज लेना है, गवर्नमेंट कॉलेज लेना है तो अभी से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। बुक्स वगैरह बुक वगैरह ले लीजिए। बुक्स के बारे में अगर आप लोगों को पता नहीं है तो मैं एक इसकी एक स्पेशल वीडियोस बनाया हूँ, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि कौन सी बुक लेना चाहिए हमें। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, श्याम धीरे धीरे चलता है, वाक्य में धीरे धीरे शब्द है, क्रिया, क्रिया विशेषण, विशेषण, इनमें से कोई नहीं। जो वाक्य में धीरे धीरे शब्द है वो क्या है आपको बताना है। तो देखिए जो वाक्य में यहाँ पे धीरे धीरे है शब्द, ये है आपका क्रिया विशेषण, ठीक है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये आ गया, इसमें से आपको व्यक्तिवाचक संज्ञा बताना है कौन सा है। लिपि, देवनागरी, बच्चे, भाषा, व्यक्तिवाचक संज्ञा आपको बताना है कौन सा है। फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं अपना राइट आंसर।
तो व्यक्तिवाचक संज्ञा बताएं फटाफट। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा इसमें है आपका बच्चे, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, पावन शब्द का संधि विच्छेद होगा, ठीक है ना। पावन शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा आपको बताना है। तो पवन शब्द का जो फ्रेंड्स संधि विच्छेद होता है वो होता है पो धन अन, ऑप्शन सी वाला करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। उसी तरह यहाँ पे देख सकते हैं उच्चारण का संधि विच्छेद है, उच्चारण शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा आपको बताना है। तो उच्चारण शब्द का जो संधि विच्छेद है वो है आपका उत धन चारण, ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, क्वेश्चन ये है, तेंदुलकर ने एक ओवर में पांच छक्के लगाए, इस वाक्य में उद्देश्य है। छक्के, तेंदुलकर, ओवर, पांच, इस वाक्य में उद्देश्य क्या है ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स इसमें जो आपका उद्देश्य है वाक्य में वो है आपका तेंदुलकर, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, कन्यादान में कौन सा समास है? बहुव्रीहि, द्विगु, तत्पुरुष, कर्मधारय, कौन सा समास है कन्यादान में आपको बताना है। तो फ्रेंड्स कन्यादान में जो आपका समास है वो है तत्पुरुष समास, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, दो अथवा दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने हुए नए सार्थक शब्द को क्या कहते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए वाला। दो अथवा दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने हुए नए सार्थक शब्द को क्या कहते हैं आपको बताना है। तो उस शब्द को जो कहते हैं समास कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, पंथ का सही पर्यायवाची नहीं है। इनमें से आपको बताना है पंथ का सही पर्यायवाची नहीं है। तो देखिए इसमें से जो पंथ का पर्यायवाची शब्द नहीं है वो है आपका पाद, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, बंधन का विलोम शब्द है। इसमें से आपको बंधन का विलोम शब्द बताना है कौन सा है। अनुबंध, मुक्ति, विदीर्ण, बाधिर, विलोम शब्द आपको बताना है बंधन का। तो बंधन यानी कि बंधे हुए होता है इसका अर्थ जो होता है, ठीक है, और इसका विलोम क्या हो जाएगा उल्टा, मुक्ति, ठीक है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, चतुर्भुज के लिए वाक्यांश चुनिए, ठीक है ना। चतुर्भुज के लिए वाक्यांश चुनिए, जिसकी चार दीवारें हों, जो सदा घूमता हो, जिसकी चार भुजाएं हों, जिसका मन एक ओर लगा हो। सही वाक्यांश चुनिए चतुर्भुज के लिए। तो चतुर्भुज जिसकी चार भुजाएं हों उसी को हम क्या कहते हैं, चतुर्भुज कहते हैं। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, बांझ के लिए सही वाक्यांश क्या है, ठीक है। बांझ के लिए सही वाक्यांश क्या है? निसंतान स्त्री, जिससे चला ना जा सके, जो बोलने में असमर्थ हो, जिसके दो बच्चे हों। बांझ के लिए सही वाक्यांश क्या होगा आपको बताना है।
तो निसंतान स्त्री, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। यानी कि जिसको संतान ना हो स्त्री को, उसी को क्या कहते हैं, बांझ कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, जो संविधान के अनुसार हो उसके लिए सही वाक्यांश बताइए। अच्छे क्वेश्चन है काफ़ी। तो देखिए जो संविधान के अनुसार हो उसके लिए एक सही वाक्यांश है वो है आपका संवैधानिक, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आ गया, ये वाला बहुत रिपीट हुआ करता है, कुम्हार का तत्सम शब्द क्या होता है। तो आज आप लोग इसको रट लीजिए, कुम्हार का तत्सम शब्द क्या होता है। तो देखिए कुम्हार का जो तत्सम शब्द होता है वो होता है आपका कुंभकार, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में तद्भव शब्द है, इन चारों में से आपको तद्भव शब्द को छांटना है कौन सा है। तो इसमें जी आपका जो तद्भव शब्द है वो है आपका अमी, ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, अनु उपसर्ग में से निम्न में से कौन सा शब्द नहीं बना है, ठीक है, अनु उपसर्ग से निम्न में से कौन सा शब्द नहीं बना है। उपसर्ग प्रयोग वाक्य के स्टार्टिंग में होता है, ठीक है, शुरू में होता है। तो अनुराग, अनुराग में जो है आपका अनु उपसर्ग है और अग्रज में आपका नहीं है, ठीक है, अनुकरण में भी है और अनुशीलन में भी है, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, धनवंत में प्रत्यय है। धनवंत प्रत्यय का मतलब जो लास्ट में लगता हो शब्द के, वही आपका प्रत्यय होता है। तो धनवंत, धनवंत लास्ट में क्या आ रहा है, वंत, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, दिए गए शब्दों में भिन्न अर्थ वाला शब्द है, इसमें से भिन्न अर्थ वाले शब्द को आपको बताना है कौन सा है चारों में से, आत्मजा, नंदिनी, भार्या, कन्यादान, कन्या है केवल। तो भिन्न अर्थ वाला जो आपका शब्द है वो है आपका भार्या, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, ईद का चांद होना मुहावरे का सही अर्थ है, ठीक है ना, ये तो आप लोग हाई स्कूल से पढ़े होंगे। ईद का चांद होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है ये आपको बताना है। तो ईद का चांद होने का जो अर्थ होता है, इस मुहावरे का जो अर्थ होता है कि बहुत दिनों बाद दिखाई देना, ईद का चांद होना का मुहावरे का अर्थ होता है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, खून के घूंट पीकर मुहावरे का अर्थ है, ठीक है ना, खून के घूंट पीना मुहावरे का अर्थ क्या है आपको बताना है।
खून के घूंट पीना मुहावरे का जो अर्थ होता है फ्रेंड्स वो होता है अपमान सहना, ठीक है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये आ गया अगला क्वेश्चन, यहाँ पे देख सकते हैं निम्न प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए, ठीक है ना। इन चारों में से जो शुद्ध वाक्य हो उसी को आप लोग चुनिए। तो इसमें से जो आपका शुद्ध वाक्य है यहाँ पे देख सकते हैं कवि इस तरह नहीं लिखा जाता है और कृति भी इस तरह नहीं लिखा जाता है, क्रांति भी इस तरह नहीं लिखा जाता है, अतिथि जो है इसी तरह लिखा जाता है हमेशा। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, यानी कि अतिथि जो है शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। कवि इस तरह लिखा जाता है और कृति जो है इस तरह लिखा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन उसी तरह है, इसमें भी आपको बताना है शुद्ध वर्तनी वाले शब्द कौन सा है। तो शुद्ध वर्तनी वाला शब्द नीति इस तरह नहीं लिखा जाता, ना कि बृहस्पति भी इस तरह नहीं लिखा जाता, गति भी इस तरह नहीं लिखा जाता है, नीति जो है इस तरह लिखा जाता है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, दिए गए प्रश्न के चार विकल्पों में से सही वाक्य का चयन कीजिए। सही वाक्य का चयन करना है इन चारों में से जो भी सही वाक्य हो। पढ़ते हैं हम लोग। पहला है बाघ और बकरी एक घाट पर पानी पीते हैं, यही आपका सही हो सकता है। आगे भी पढ़ लेते हैं हम। बाघ और बकरी एक घाट पर पानी पीती हैं, ये तो गलत हो गया। बाघ और बकरी घाट एक पर पानी पीते हैं, ये भी गलत लग रहा है। बाघ और बकरी एक घाट पर पानी लेते हैं, ये भी। तो वाक्य ए यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, स्थायी भाव में उत्पन्न और विलीन होने रहने वाले भाव को कहलाते हैं। एक बार फिर से क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूँ, स्थायी भाव में उत्पन्न और विलीन होते रहने वाले भाव कहलाते हैं। विभाव, अनुभाव, संचारी भाव, उद्दीपन भाव क्या कहलाते हैं आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। तो देखिए स्थायी भाव में उत्पन्न और विलीन होते रहने वाले भाव कहलाते हैं संचारी भाव। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, दोहा और रोला के संयोग से बनने वाले छंद हैं, ठीक है। जो दोहा और रोहला होते हैं उनके संयोग से बनने वाला छंद है कौन सा है आपको बताना है। तो वो आपका है कुंडलिया। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, क्वेश्चन ये है, मुख मयंक सम मंजू मनोहर में अलंकार है। इसमें अलंकार कौन सा है ये आपको बताना है। तो मुख मयंक सम मंजू मनोहर में जो आपका अलंकार है वो है उपमा अलंकार, ठीक है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, कविता को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों में सबसे उचित विकल्प चयन कीजिए। ये कविता आपको सबसे पहले पढ़ना है और नीचे प्रश्न भी दिया रहेगा, ठीक है। ये कविता अभी स्टार्ट है आपकी ये, और इसका उत्तर आपको बताना है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो कविता आप लोग अच्छे से देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इस तरह के गद्यांश वाले या पंक्तियाँ वाले क्वेश्चंस आ जाते हैं तो मैं आपको इसको बता देता हूँ कि कैसे करना होता है। सबसे पहले आपको जितने प्रश्न इसमें से दिए रहे हैं उसको आपको पढ़ने होते हैं और ये पाँच के पाँच नंबर बिल्कुल फ्री होते हैं, ठीक है। यानी कि पाँच क्वेश्चंस बिल्कुल फ्री होते हैं और दस नंबर का होगा टोटल। तो इसको करने का ट्रिक यही है। तो सबसे पहले जो इसमें प्रश्न दिए रहे हैं उसको आप लोग अच्छे से पढ़ लें, ठीक है, ध्यान से अच्छे से पढ़ लें, ठीक है ना। यहाँ पे पूछ क्या रहा है, हरा भरा जीवन का अर्थ क्या है और कौन सी चीज़ें बाहर लेकर आती हैं और कवि ने सृष्टि का उपहार किसे कहा और कवि यह संदेश देना चाहता था जो दक्षताएँ हमारे दैनिक जीवन में काम नहीं आती हैं उनमें हमारा प्रदर्शन अक्सर। अनुच्छेद के आधार पर बताइए कि सामाजिक व सांस्कृतिक परिवेश ज्ञान को क्या कहते हैं, क्या नहीं करते हैं। तो यह पांच प्रश्न अच्छे से आपको पढ़ लेना है, फिर आपको कविता पढ़नी है, फिर आपको वहाँ पे उत्तर मिलता जाएगा, फिर आपको टिक यहाँ पे लगाते चलना है। तो आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताइएगा पढ़ के। तो देखिए, हरा भरा जीवन का जो अर्थ है इसमें खुशियों से भरपूर जीवन, ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, कौन सी चीज़ें बाहर लेकर आती हैं, कौन सी चीज़ें हैं जो बाहर लेकर आती हैं, ये आपको बताना है। तो देखिए, समस्त प्राकृतिक उत्पादन बाहर लेकर आती हैं, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। कवि ने सृष्टि का उपहार किसे कहा है? जो कवि थे उन्होंने सृष्टि का उपहार किसे कहा था, आपको बताना है। तो प्राकृतिक सुंदरता और उससे उत्पन्न होने वाली खुशी को ही सृष्टि का उपहार कहा था कवि ने। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, कवि यह संदेश देना चाहता था कि पर्यावरण संरक्षण में ही जीवन संभव है, यही कवि संदेश देना चाहता था, ठीक है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, क्वेश्चन ये है, जो दक्षताएं हमारे दैनिक जीवन में काम नहीं आती उनमें हमारा प्रदर्शन अक्सर क्या होता है, आपको बताना है। तो अक्सर जो हमारा प्रदर्शन होता है खराब हो जाता है, ठीक है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, अनुच्छेद के आधार पर बताइए कि सामाजिक व सांस्कृतिक परिवेश ज्ञान को क्या कहते हैं या क्या कर सकता है क्या नहीं कर सकते हैं, आपको बताना है। तो सांस्कृतिक परिवेश ज्ञान को बनाने में मदद भी करता है और उसे संकुचित व सीमित भी कर सकता है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, पत्र की भाषा कैसी होनी चाहिए, ठीक है ना, पत्र की भाषा कैसी होनी चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है काफ़ी ये। तो पत्र की भाषा देखिए सरल भी होनी चाहिए और सुंदर भी होनी चाहिए और लेख स्पष्ट भी होनी चाहिए। तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, यानी कि ये सभी ये सभी अक्सर एग्जाम में जो आ जाते हैं ऑप्शन वो सही ही रहते हैं, कुछ कुछ जो होते हैं इधर उधर हो जाते हैं, नहीं तो अक्सर उपयुक्त सभी वाले ये सही ही होते हैं। अगला क्वेश्चन, किस शैली में मूल भाषा की शैली अपेक्षित हो जाती है?
आज थोड़ा नॉइस आ रही होगी आपकी, उसके लिए सॉरी। तो किस शैली में मूल भाषा की शैली अपेक्षित हो जाती है? तो वो शैली है, वो मूल भाषा है आपकी छायानुवाद। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं उपयुक्त सभी दिया है तो इसमें नहीं सही सही हुआ है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, छायावादी काव्य की उपधारा है, ठीक है ना। छायावादी काव्य की उपधारा क्या है आपको बताना है। छायावादी काव्य की उपधारा जो है आपकी रहस्यवाद है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, किस कवि को कवियों का कवि कहा जाता है? ये क्वेश्चन मैं एक दिन टैब पे डाला था, काफ़ी सारे लोग इसमें वोटिंग किए थे। किस कवि को कवियों का कवि कहा जाता है ये आपको बताना है। तो वो आपके कवि हैं जिन्हें कवियों का कवि कहा जाता है, शमशेर बहादुर सिंह जी, ठीक है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, क्वेश्चन ये है, काहे री नाली तू कुंभलानी, तेरे ही नाली सरोवर पानी, पंक्ति के रचनाकार कौन है? इस पंक्ति के रचनाकार कौन है आपको बताना है। तो इस पंक्ति के जो रचनाकार हैं वो हैं आपके कबीर जी, ठीक है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध रूप चुनिए। शुद्ध रूप आपको चुनना है, कौन सा है? तो देखिए इसमें जो आपका शुद्ध वाक्य है वो है आपका हमारी आयुष्मती कन्या का विवाह होने जा रहा है। ऑप्शन बी वाला करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, भाषा का संबंध किससे माना जाता है? ठीक है, भाषा का संबंध किससे माना जाता है ये आपको बताना है। तो देखिए भाषा का संबंध माना जाता है भाव और विचार दोनों से। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, प्रेम वाटिका किसकी कृति है? इंपॉर्टेंट है ये वाला, प्रेम वाटिका किसकी कृति है? तो प्रेम वाटिका जो कृति है वो है आपकी रसखान जी की। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, तोड़ने ही होंगे मठ और गढ़ सब किसकी पंक्ति है? निराला, नागार्जुन, रघुवीर सहाय, मुक्तिबोध। तो ये जो आपकी पंक्ति है वो है मुक्तिबोध जी की। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये रहा लास्ट वीडियो का क्वेश्चन, इसका जवाब भी आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन ये है, हिंदी का कौन सा प्रेमाख्यान कवि एक आंख का काना था? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन ये वाला। ये जायसी जी थे, यही एक कान, एक कान के जो थे काने थे, एक आंख के सॉरी काने थे। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये थे टॉप 50 क्वेश्चंस। आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा एग्जाम का पैटर्न कि किस तरह के क्वेश्चंस जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। ऐसे ही डेली प्रैक्टिस सेट की वीडियोस पाने के लिए और बीएड की इंपॉर्टेंट वीडियोस पाने के लिए आप लोग हमारे साथ जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑन रखें ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय से मिलता रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो पे, तब तक थैंक्स फॉर वॉचिंग। इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। Thanks for watching.